भारतिय राष्टिय छात्र संगटन के कारकरताओं ने संगटन के जिलाद्यश वा छात्र नेता मनीश ओजा के नेतरूत में सिटी मजिस्टेट तथा एसेसपी को चार सुत्रिय मांग पत्र सौपा कारकरताओं का कहना था कि छात्रों को अपराधिक करार देकर रेड कार्ड नोटिस जारी कर परतिबंदित किया जा रहा है जो सरासर अन्या है गुरफपर नियू से बात करते हुए एनस यू आई के जिलाद्धेश मनीश उजाने कहा अज हम लोग विश्विद्याले से सम्मंदि चार सुत्री मांग पत्र सौपा गया है गुरफपूर जिलादेकारी और मानी वरिषपुली सादिचक जी को हमारी मांगे है जो विश्विद्याले में रेड कार्ड जारी हुआ है जो विद्यार्थी परषद के किसी प्रत्यासियों ने जारी हुआ बाकी जो अन्य हमारे चात्रनेता भाई है सभी के उपर जारी हुआ ऐसा दो तरफा कानून क्यों बनाया जा रहा और ऐसा दो तरफे निगायों से क्यों देखा जा रहा चात्रनेताओं को जो हमने हक और हुकुप की बातों को रखते हैं क्या वो अपराधी हैं इनके विश्विद्याला और पुलिस प्रसासन की नजर में इसको देखते हुए हम लोग मानी अस्वासन दिया है कि हमारी मांगो को माना जाएगा और जो हमारे भाई अनिल दूबे जी के साथ जो तीन नहीं किया गा उनके रिहाई के लिए भी गुहार लगाई गई है अस्वासन दिया है कि उसको जल से जल दूर करा जाएगा धन्यवाद